इरोपिय संग के बारे में आगे हम छोटी छोटी चीजों पर बात करते हैं सबसे पहले हम देखते हैं कि इरोपिय संग से कौन कौन से सदशे किस परकार जुड़े कब वो सदशे बने इरोपिय संग के तो हमने सबसे पहले पढ़ा था कौन से संदी के बारे में पेरी संदी क कितने देशों पर सहमती हुई थी छह देश छह देश इसमें जुड़े थी फ्रांसीज बेल नहीं हमने अच्छे पढ़ लिया था उसके बाद में फिर आगे हम बात करते हैं तो 1973 में तीन देश यूरोपे संग से जुड़े एक देन्मार्क एक आपके आइरलेंड और एक था ब्रिटेन तो डेन्मार्क आइरलेंड और ब्रिटेन 1973 में यूरोपी संग से जुड़े थे मतला इन देशों में सहमती बनी उसके बाद में फिर बात करते हैं उनेशों 181 में और 1881 से जो देश जुड़ा उसका नाम था यूनान उनेशों 1881 के बाद में फिर बात करते हैं 1886 में और 1886 में एक स्पेन और दूसरा पूर्टगाल तो 1886 के बाद में फिर बात आती है 2004 की और 2004 में यूरोपे संग से कितने देश जुड़े दस ठीक है इसके बाद में बात करते हैं 2007 की और 2007 में दो देश एक रोमानिया और दूसरा बुल्गारिया तो रोमानिया और बुल्गारिया ये दो देश और जुड़े फिर 2013 के बात करें तो 2013 में क्रोएसिया देश और जुड़ा और क्रोएसिया जो देश था वो यूरोपे संग का कौन सा देश था 28 वा तो 28 देश यूरोपे संग में थे 2013 लेकिन वर्तमान में ये जो सुदश रंक है ये 28 से घट करके कितनी हो गई 27 इसका मलब एक जो देश था वो यूरोपे संग से क्या हो गया अलग गया तो वो कैसे अलग हुआ उसके हम बात करते हैं तो देखो ब्रिटेन में काफी दिनों से चर्चा चल ले थी कि वो यूरोपे संग के साथ रहना चाता है या नहीं तो वहाँ पर जन्मर संग्रह करवाय गया जिसे का गया ब्रेक्जिट तो बेगजिट क्या है कि ब्रिटेन का यूरोपिय संग से अलग होने के लिए जो जन्मर संग्रा करवाया गया उस जन्मर संग्रा में वहां के जो ब्रिटेन के नागरिक थे और ये जन्मर संग्रा कब वहाद हो जाल 16 में इस जन्मल संघ्रई के मात्यम से क्या हुआ वहां के नागरिकों ने वोटिंग की और वोटिंग में 41.9% जो लोक थे वो चाते थे कि ब्रितेन किस से लब हो जाए ये उरोपीय यूनियन से लब हो जाए ये शंघ से क्या हो जाए अलग हो जाए ताकि वो अपने निर्णे स्वतन्त रूप से ले सके यूरोपेशंग का किसी प्रकार से कोई दवाब ने हो Brexit के बाद में फिर हम बात करते हैं यूरोपेशंग के जंडे की ध्वज की तो यूरोपेशंग के ध्वज या जंडे की बात करें तो हम बात करते हैं यूरोपिय संग का जंडा तो EU और EU का क्या है जंडा जब EU के जंडे के हम बात करें तो इसमें सोने के कितने सितारे हैं सोने के 12 सितारे और सोने के जो 12 सितारे हैं ये किसको दिखाते हैं इनकी एक परकार से संपन्नता को दिखाते हैं और ये जो जंडा है किसका प्रतीक माना गया है एक प्रकार सी ये पून है तो पूनता का एकता का इनमें एकता बनी रही पूनता एकता और समगरता इसका इसको क्या माना गया है प्रतीक माना गया है तो सोने के बार ऐसी तारों से मिल करकी बनाएं जो पूर्णता एकता और समगरता का क्या है प्रतीक ठीक है तो यह तो गया यूरोपिय जंडे की बात की उसके बार में हम छोटी-छोटी चीजों की बात करते हैं और सबसे पहले हम लेते हैं यूरोपिय परिसद और यूरोपिय परिस्तत की जब हम बात करें तो यूरोपिय परिस्तत का निर्मान का हुआ 1949 में और एक प्रकार से यूरोपिय संग को कैसा रूप देना राजनेतिक कि यूरोप के रेसों को राजनेतिक रूप देने के लिए 1989 में येरोपिय परिस्द का क्या हुआ निर्माण हुआ इसके बाद में आगे हम बात करें तो जून 1979 1989 में क्या हुआ येरोपिय संसद का चुनाव हुआ येरोप के देशों के एक संसद बनाई गई थी उस येरोपिय संसद का चुनाव रखा गया जोन 1989 में इंपोर्टेंट क्यूशन आपके लिए कि एरोपिय संसद का पहला पर्टेक्स क्यूशन कब हुआ 1979 में इसके बार में बात करें तो 1990 में जर्मनी का एक इकरण हो गया था तो यह मेन एक्जाम में आयो भाक्यूशन है कि जर्मनी का एक इकरण कब हुआ तो जर्मनी का एक इकरण कब हुआ 1990 में तो 1990 में जर्मनी का क्या हो गया एक इकरण हो गया अब 90 के बाद में फिर आगे हम बात करें 1993 में क्या हुआ तो 1993 में यूरोपिय देशों के मद्धे में एक बाजार बनाने का प्रियास किया गया तो यूरोपिय एक की कृत बाजार तो एक बाजार बनाने का प्रियास किया गया 1993 ये भी मेन एकजाम के लिए बड़े अच्छा किशन बनता है और सबसे जदा important question है वो है एक जन्वरी 2002 को लेकर एक जन्वरी 2002 को क्या हुआ एक जन्वरी 2002 को ये हुआ कि 12 देसों ने यूरो मुद्रा को अपना है तो हमने पढ़ा था मास्टी संदी के बारे में तो मास्टी संदी के माद्यम से यूरो मुद्रा पर सहमती हुई थी लेकिन इस यूरो मुद्रा को 12 देसों ने एक जन्वरी 2002 को अपने मेन एक जम्याईवा क्यूशन ने और बड़ा इंपोटेंट क्यूशन आपके लिए बनता है फिर 2003 में एक प्रियास किया गया और वो प्रियास था एक प्रकार से साजा सविधान बनाने का कि सभी देश जो यूरोपिय संग से जुड़े में उनका एक ही समिधान हो लेकिन इस पर सहमती नहीं बनी इसलिए यह जो प्रस्ताव था वो ऐस सफल हो गया इसलिए साजा समिधान नहीं बन सका फिर 2009 में एक प्रियास हुआ और एक संदी की गई जिसे लिस्बन संदी का गया तो पुर्तकाल में एक संदी होती है लिस्वन संदी और संदी के मादने में से यह जो यूरोपिय संग में जो भी कमियां थी लिस्वन संदी Què जो दूर करने के लिए 2009 में का पर पुर्तकाल में इस लिस्पन संदी के बाद में फिर हम बात करें तो 2012 और 2012 के जो घटना है वो बड़ी अच्छी इंपोर्टेंट के सुनियां पर बनता है और वो है कि शान्ति का नोबल पुरुषकार दिया गया शान्ति का क्या दिया गया नोबल पुरुषकार और ये शान्ति का जो नोबल पुरुषकार दिया गया वो यूरोपिय संग को दिया गया क्यों दिया गया क्योंकि एक प्रकार से यूरोपिय देशों के मद्दे में जो जगड़े थे उन्हें क्या क्या दूर करने का प्रिया कर दिया गया अच्छा है कमा ए刘्ण कोसं बंता है श्यांति का नौबल प्रुष्कार येज उर्पए संगों कफ दिया गया तो आपको याद रखना है 2012 में फिर शांति के नोबल प्रुस्कार की बाद में हम बात करते हैं और कई चोटी चोटी चीजों की एक है कि दूसरी सबसे बड़ी सेनल है तो सेकंड सबसे बड़ी सेना यह देश नहों करके देशों का क्या हो अन गया संगठन तो सबसे बड़ी सेना है युरोपिय संग के बास और वो कौन सी है सेकंड तो दूसरी सबसे बड़ी सेना कौन से संगठन के पास है युरोपिय संग के पास इसके बाद में फिर हम बा और अंत्रिक्स के साथ साथ संचार प्रोध्योगी की तो संचार प्रोध्योगी की और अंत्रिक्स के छित्र में येरोपिय संग का कौन सा इस्तान है? विश्व में इसके बार में फिर हम बात करें कि येरोपिय संग के जो दो देस ऐसे हैं जिन्होंने हमेशा से एक तो मास्टी संधी का विरोध किया और येरो मुद्रा का विरोध किया तो मोबायल में पहले जो हम कार्ड डालते थे उसका नाम था HD HD काट गोलते थे आज कल तो HD आने लग गया तो SD एक तो देश का नाम है स्वेड़न और दूसरे देश का नाम है देनमार्क तो स्वेड़न और डेनमार्क ये दोनों जो देश थे वह एक तो यूरो मुद्रा का विरोद करे थे और यूरो मुद्रा के साथ साथ वो किस पर जोड़ दे रहे थे वो जोड़ दे रहे थे मास्टिस संदी पर तो मास्टिस जो संदी थी इस संदी का भी ये विरोध कर रहे थे इसका मतलब दोनों देश चाहते थे कि यूरोपिय संग का अगर निर्वान होगा तो हमें युरोपिय संग के माध्यम से ही काम करना पड़ेगा युरोपिय संग हमारे से समंधित निर्णे लेगा हम अपने देख से समंधित निर्णे नहीं ले पाएंगे इसलिए इन्होंने एक तो युरो मुद्रा का क्या क्या विरोध किया और दूसरा इनोंने वो जो युरोपिय संग का निर्मान हुआ था मास्टी संदी का उस संदी का विक्या किया विरोथ किया तो एक तो हमने पड़ा युरोपिय संग का जंडा और सुने के बारे सितारे थे फिर युरोपिय परिशत कब बना तो 1949 में इसके बाद में यूरोपीय संसद का पहला चुनाव इस टासबर्ग में यूरोपीय संसद है और 1979 में इसका पहला प्रतेक्स चुनाव था उन्ही सुनब में जर्मनी का एकिकर्ण में एकिकर्ण हो गया एकिकर्ण हो गया तो जनवरी 2002 में 12 देसों ने युरोपय संग की एक मुद्रा थी और वो मुद्रा कौन सी थी यूरो इस यूरो मुद्रा को क्या किया अपनाया 2003 में साजा समिधान बनाने का प्रियास किया गए कि सभी देशों का एक समिधान होगा यूरोप के देशों का लेकिन सेमती नहीं बनी 2009 में लिस्बन संधी के माध्यम से यूरोपय संग में जो कम्या रहे थी उन्हें सुधारने का प्रियास किया गए तो सुधारों से समंधिते संधी थी और 2012 में श्यान्ति का नोबल प्रूस का युरोपय संधी को मिला अब सेना की बात करें तो विश्व में सेकेंड नमबर इसका आता है सेना की दश्ठी से और अंत्रिक्त और संचार प्रूद्योगी की चेतर में भी इसका विश्व में सेकेंड नमबर आता है और स्वीटन और डेनवाग दो ऐसे देश हैं जिन्होंने यूरो मुद्रा का भी विरोध किया और मास्टी संधी का भी विरोध किया तो यह हमने पढ़ लिया दो वीडियों के मध्यम से यूरोपिय संग किस प्रकास से बना और किन-किन चीजों पर यूरोपिय संग में सहमती बनी किस पर सहमती नहीं बनी अब आज के लिए आपका क्यों सना है आप अच्छे से पढ़ करके मुझे यह जवाब दें कि यह जो यूरोपिय संग आपने पढ़ा है इस यूरोपिय संग के संस्तापक देश कितने थे यह आपके लिए आज का क्यों सने कि यूरोपिय संग का निर्मान कब होता है 1992 में कौन सी संदी के माध्यम से मास्टी संदी के माध्यम से तो आप बताएं कि वो जो मास्टी संदी थी उस पर कितने देश उन्हें स्ताक्षर किये थे उस समय यूरोपी संग के कितने देश सदेश्य बन गए थे तो आज के लिए आपका ये क्यूस्टन है फिर मिलते हैं नेक्स